तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि MA Fine Arts का जो कोर्स है वो आखिर होता क्या है। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि MA Fine Arts का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं MA Fine Arts Course के बारे में। और दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ या Graduation की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि ट्वेल्थ या Graduation की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों एक डाउट होता है कि MA Fine Arts का जो कोर्स है वो आखिर होता क्या है। तो एमए का मतलब होता है मास्टर ऑफ आर्ट्स और MA Fine Arts का जो कोर्स है वो एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो अगर आप आर्टिस्ट बनना चाहते हो तो यह कोर्स आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। इसमें आप arts, painting, art history, sculpture आदि चीज़ें आप डिज़ाइन करते हो। इसमें थ्योरी के साथ आपको जो प्रैक्टिकल की जो नॉलेज होती है वो भी आपको काफ़ी अच्छे से दी जाती है। तो आज के टाइम में भी कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इस कोर्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो दोस्तों छः महीने तक की होती है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी, यानी आपको Graduation की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। पर ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो BA Fine Arts का कोर्स को पूरा करने के बाद ही इस कोर्स को करते हैं। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, यानी अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप ग्राफिक डिज़ाइनर बन सकते हो, आप आर्ट टीचर बन सकते हो, इसके अलावा जो आप एनिमेटर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के जो सब्जेक्ट्स हैं वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप history of Indian architecture, history of Indian painting, drawing and painting, principles and sources of art etcetera subjects आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि कई यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से यह जो Subject हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे MA Fine Arts Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है।
मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।